वीडियो देख रहे हैं सभी लोगों को मेरा नमस्कार आज के समय में जाद तर जहां पहर भी इंस्टोलेशन किये जा रहे हैं, वहाँ पे कोई न कोई प्रोडक्ट को स्किप कर दिया जाता है। को इन हो इन स्किप करके कान व": कुछ न कुछ पैसों के बचट कर दें। लेकिन उनकी ये चोटी सी बचत क्या होती है कि आप लोगों के लिए महेंगी पड़ सकती है तो आज के वीडियो में जो solar system होता है इसके अंदर safety के लिए जो भी component लगाये जाते हैं इनके बारे में अब discuss करने वाले यहां पर बात करेंगे ACDB के बारे में पहले हम बात करें है कि 3 kW से कम का installation कराते है तो यहां पर कौन-Kौन से component आपके पास होने चाहिए DCDB Box लिखा हुआ है और इसके जड़ distant लिखा हूए है właśnie 1000 वान रिखा हूँ चीजे mention की हुए थी तो इनके बारे में हम आगे समझेंगे पहले बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से component होने चाहिए तो जैसे आप box के अंदर देख सकते हैं आप फर्स्ट में लगा गया है fuse अब fuse कैसे काम करता है मान लीजे कि यहाँ पर आपके high current पेदा हो गया तो इसे में fuse होता है जो अंदर से coil इसमें काफी हलका सा एक wire होता है वो जल जाता है तो इसे में आपका पूरा circuit brake हो जाता है और आपके कोई भी चीज़ का कोई loss नहीं होगा इसके जश्ट बाद में यहाँ पर लगाई गई है SPD अब SPD कैसे काम करता है माल लीजे कि आपके रिया में lightning होती है high voltage पेदा हो जाते है तो ऐसे में यह क्या करेगा SPD जितना भी यहाँ पर voltage होगा उसको earth कर देंगे इसके बाद में यहाँ पर लगाई कि यह DC MCB अब DC MCB का यह काम रहता है कि माल लीजे वापस यहाँ पर high voltage होगा तो DC MCB यहाँ पर trip हो जाएगे तो यह चीज होती है यहाँ पर DC DB box के अंदर अब जैसा देख सकते हैं मेरे हाथ में AC DB box अब यह AC DB box ही है इसी DC DB box के साथ में लगेगा इसके अंदर यहाँ पर क्या-क्या component होते है तो AC SPD लगाई गई है जो वहाँ पर थी वो DC SPD थी यहाँ पर AC SPD लगाई गई है अब यह क्या होता है कि inverter के बाद में लगता है तो inverter के बाद में आपके जो भी घर के अप्लाइंसे होते हैं उसको connect करने से पहले आप यह device लगाते हैं अब यहाँ पर यह box होगा तो क्या safety provide करेगा अगर यहाँ पर high voltage पेदा हो जाते हैं तो यहाँ पर होगी आपके SPD जितना भी current होगा उसको earth कर देगा इसके बाद में यहाँ पर लगाईगी है हमारी normal AC MCB अगर high voltage होता है तो हमारी MCB trip हो जाती है कोई short circuit होता है तो यह चीज़े यहाँ पर safety provide करती है तो यह तो हो गया कि 3 kWh से कम का system लगा रहे है तो यह दोनों चीज़े लगाई जाती है जो DCDB box होता है solar panel से जो भी current produce होता है उसको हमारी DCDB box के अंदर लेके आते हैं और वहाँ से वो जाता है वापस inverter के अंदर inverter से जो current निकलता है उसको लेके आते हैं ACDB box के अंदर और ACDB box को directly connect किया जाता है हमारे घर के जो appliances वगेरा चल रहे हैं वहाँ से अब यह तो हो गया अगर 3 kWh तक आप single face का system लगवा रहे हैं तो आपको क्या क्या चीज़े लगवानी होगी अब बात करते हैं अगर आप बड़ा system लगवा रहे हैं जहां पर आप 3 phase का connection भी करवा रहे हैं 5 kWh 5 kWh से जादा तो यहां पर क्या क्या चीज़े होती है तो जिसा आप मेरे पास देख सकते हैं यहां पर एक solar ACDP box अब solar ACDP box यह 3 phase के लिए तो यहां पर क्या क्या component होगे तो box के अंदर देख सकते हैं यहां पर 3 phase के MCB लगाई गई है जिसके अंदर 3 pole के यहां पर option है phase 1, phase 2, phase 3 और neutral अब सेम यह वैसे ही काम करती है कर high voltage हुआ तो यह automatically trip हो जाएगी इसके बाद में वापस यहां पर 3 phase के SPD लगाई गई है तो यह हो गया वापस यहां पर हमारा 3 phase के अंदर ACDP box next यहां पर solar DCDP अब यहां पर आप जैसा देख सकते हैं लिखा हुआ है 2 in 2 out इसका मतलब कि यह कि जब आप बड़ा inverter करेते हैं तो वहां पर क्या होता है डबल MPPT लगा हुआ होता है यानि कि आप 2 array एक साथ connect करेंगे उसके अंदर तो उसका यहां पर option दिया हुए है यानि आपर क्या multiple आपको चीज़े देखने ही मिलेगी यहां पर कई बार आपको 4 in to 4 भी देखने हो मिल जाएगा 4 in 4 out 5 in 5 out ऐसे कही सारे यहां पर चीज़े आपको देखने हो मिल सकते हैं इनका मतलब ही होता है जितने ज्यादा यहां पर इन होगे उतनी ज्यादा आपके जो solar panel ह होंगे उनके एरे यहां पर लगे हुए होंगे अब यहां पर कई बार ऐसा भी आपको देखने हो मिल सकता है कि 4 in 1 out तो वह वाले जो बॉक्स होते हैं उसके अंदर क्या होता है कि इंपूट तो 4 आते है लेकिन आउटपूट जो होता है वह सिंगल में निकलता है यही पैर आप यहां पर कहा है कि सारी चीजें डबल डबल लगाए यानि कि फ्यूस यहां पर दो लगाए गए हैं यहां पर सब्सक्राइब दो लगाए चार किवा अलग तो उन दोनों को यहां पर कनेक्शन करने का ऑप्शन दे रखा है अब यहां पर आप में से काफी सार लोगों का confusion हो सकता है कि two in two out की क्या जूरत है हम सारे वायर को आपस में joint करके भी तो लगा सकते हैं तो यह चीज यहां पर हम क्यों नहीं करेंगे इस चीज को समझते हैं अब हमारा inverter क्या होगा वहां पर आज के समय में क्या होता है मल्टीपल इन्पूट का option जाता है यानि कि मल्टीपल उसके अंदर MPPT लगाए गया होते हैं इससे क्या होता है कि हमारी जो अलग-अलग अरे होंगे solar के वो अलग-अलग उसको current को use करेगा तो इससे क्या होगा कि मालीजे आपका एक solar array है वो कम production करता है और एक array ज्यादा production करता है तो अगर आप उसे आपस में connect कर देंगे तो overall जो production होगा वो थोड़ा वहत कम हो जाए क्योगी एक पर अगर shadow आएगा तो दूसरे पर भी उसका effect पड़ेगा लेकिन अगर आप पूरा दोनों को individually connect करते है तो वहाँ पर कहता है कि जो अलग-अलग production उनका count होता है जिससे आपका जो production का low से वो कम होगा इसी के अंदर जो next आता है वो है solar ajb box अब solar ajb का मतलब क्या है तो यहाँ पर solar array junction box यानि कि जैसा नाम से पता चल रहा है कि array होंगा उनका यह junction है तो यह चीज कैसे काम करती है अब इसको समझते है यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं आप लिका हुआ 3 in 1 मतलब 3 array को यह single array में convert करेगा या फिर बोले कि अगर 3 array आप इसमें connect करेंगे तो वो parallelly connect हो जाएगा और एक single यहाँ पर output आपको मिल जाएगा तो अब इसके अंदर क्या क्या चीजें लगी हुए इसे देखते हैं तो यहाँ पर भी same आपके 3 array आ रहे तो यहाँ पर 3 fuse लगा रखें यहाँ पर जो 3 fuse है यह सिर्फ phase के लिए है यानि कि जो आपके phase होगा इसको आप इसमें connect करेंगे neutral के लिए यहाँ पर दे रखा तो neutral को आप यहाँ पर connect करेंगे फेस वाले wire तीनों को यहाँ पर connect करेंगे इसके बाद में किया है कि यह पूरा सारे यहां पे parallel connect हो जागा यानकि इस सिंगल आउटपुट में निकल जागा तो यहां से जो positive negative निकलेगा वो पहले तो यहां पे जागा SPD में SPD से यहां पे earthing का वापस connect हो और इसके बाद में यहां पे लगाएगी एक MCB अब यहां पे यह DC MCB है जो हमारा AJB box होता इसे DC DB box भी बोला जाता है यह सेम box है इनमें कोई ज़्यादा difference नहीं होता है जहां पे हम DC DB box को काम में लेते हैं उसी जिगापर इसी box को भी काम में लिया जाता है लेकिन यह जो AJB box होता है इसे बड़े सिस्टम में काम में लिया जाता है यहां पांच किलोट से उपड़ लगा रहे हैं तब जाके हम AJB box को काम में लेते हैं बाकी ACDB और DCDB box को लगा जाता है तो यह तो हो गए इनके अंदर के अंदर कौन कौन से component होते हैं कि यह ती यहां पर क्या क्या चीज़े लगाई जाती है अगर आपके यहां पर solar system install हो रहा है तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना है कि यहां पर fuse भी लगे हुए हो आपके SPDP हो और आपके यहां पर जो MCB वगेरा साथी चीजों के प्रॉपर लगे हो हो नेक्स्ट यहां पर बात कर लेते हैं जो बाहर का box से इसके बारे में यह जो बॉक्स होता है यह नॉर्मल बॉक्स नहीं होता है इसे फरसी बॉक्स बोला जाता है यह आई-पी 65 रेटिंग का होता है यानि कि इस बॉक्स की खास चीज होती है इसलिए यहां पर अच्छी क्वालिटी का box लगाया जाता है अब यहां पर बात कर लेते हैं काफीज गया में देखा है कि फ्यूज खराब हो जाता है तो भी क्या होता है लोग इस चीज का द्यान ने रहते हैं कई दिनों तक जो solar system में बं तरीके से लो कि आपको यहां से screw कोल के इसको निकालना होगा फिर इसको change करके market से खाली यह वाला portion इसका change हो जाएगा इसके बाद आपका system पूरा वापस काम करने लग जाएगा साथ ही क्या होगा कि यहां पर MCB के case में तो कुछ नहीं होता है खाली a trip होती है इस चीज का द्यान दे सकते हैं अब यहां पर जो नेक्स होता है फ्यूज के case में भी क्या है कि जो फ्यूज होता है इसके अंदर फ्यूज लगा होता है यह फ्यूज कई बार यहां पर जल जाता है यह फ्यूज अगर आपका जल गया है तो क्या होगा यह black color का हो जाए तो यह चीज द अगर indicator होता है तो उससे directly आपको पता पढ़ जाता है कि मादम लीजे कि अगर short circuit हो गया या circuit close हो गया circuit cut गया है तो वहाँ पर आपको light से पता चला है कि circuit बंद हो चुका है कि यह जरूरी होते हैं लेकिन off-grid के case में कि इन्हें skip कर दिया जाता है तो off-grid के case में आपको क्या-क्या ध्यान रख रहा है तो यहाँ पर का सिस्टम है तो यहाँ पर लाइटिंग अरेश्टर का इस्टोल होना चाहिए और इसके अलावा यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं सिस्टम का इस्टोलेशन हो तो यहाँ पर एसी अर्तिंग बीसी अर्तिंग वहाँ लाइटिंग अरेश्टर के लिए सेपरेट अर्तिंग करना कंपल्सरी है आप नहीं पे बीडिन करवा रहे हैं यह सारी चीजे होना एक काफी इंपोर्टेंट पार्ट हो जाता है आपके स और लाइटिंग अरेश्टर के अंदर वी दो तीन टाइप आते तो उन सब में से जो आपको बेस्ट लगे उसको आप सलेक्ट कर सकते हैं नेक्स्ट अब यहां पर बात कर लेते हैं, आप solar system लगवाते हैं, और वहां पर safety component लगवाना भूल जाते हैं, या फिर नहीं लगवाते हैं, या फिर installer install नहीं करता है, तो क्या हो सकता है, तो अगर ऐसे case में क्या हो, अगर मालीजे high current पैदा होता है, या फिर high voltage आगया किसी current से, या तो आपके inverter जल सकता है, अगर inverter खराब हो गया, और वह current inverter से आगे चला गया, तो आपके जो appliances है, उनको भी खराब कर सकता है, तो यह चीज़ का यहां पर नुकसान हो सकता है, काफी सारे cases में यह भी दिखा गया है, जो आपकी wiring होती है, वो भी खराब हो जाती है, त यह चीज़ यहां पर इंसे completely आपको safety provide कराते हैं, दोस्तो यह थी यहां पर पूरी जानकारी, ACDB, DCDB, AGB और जितनी भी यहां पर earthing, lighting अरिश्टे लगाया जाते हैं इनके बारे में, इस वीडियो का मकसद यही था कि आप लोगों को पता चल सके कि अगर आप ACDB, DCDB box नहीं तो आपको proper product दे वे, ऐसा नहीं हो कि वो आपके साथ दोका दड़ी करते, खाली MCB लगा के दे और आप वहां से ले के आजाएं, क्योंकि इन चीज़ों का आप इतना पता नहीं लगा पाएंगे, तो यह सारे component आपको बताएं हैं, जिससे कहा कि आप easily जाएंगे तो आप यह यह component होने चीए, अब यहाँ पे जैसे 3 in 1, 3 out लिका हो ऐसा 4 in 4 out होगा तो उसके अंदर component और बढ़ जाएंगे, तो यह सारी चीज़ों का आपको ध्यान में रखते हुए इन product को खरीदना होता है, इनके अंदर आपको ज्यादा confuse होने वाली बात नहीं है, ज्यादा तर झाल